नमस्कार, ब्लैक एंड व्हाइट में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं खुशबू। महाराष्ट्र सरकार पर आए दिन सियासी संकट गहराता जा रहा है और ऐसे में उद्धव ठाकरे को अपनी सरकार बचाने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत है। और अब जिस तरीके से सीबीआई को सबूत मिले हैं, ऐसे में उद्धव ठाकरे सरकार की मुश्किलें जो हैं वो बढ़ती जा रही हैं। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
डॉक्टर साहब, महाराष्ट्र के उद्धव ठाकरे सरकार का अब क्या होगा?
आपने सही कहा, ऑक्सीजन की कमी तो पूरे देश में है, महाराष्ट्र की सरकार के लिए और भी ज़्यादा परेशानी है। वो इसलिए क्योंकि सीबीआई, NIA ये दो लोग किसकी जांच कर रहे हैं?
जी।
वो जांच किसी क्रिमिनल की नहीं कर रहे हैं, वो जांच किसी वाजे की नहीं कर रहे हैं या माने की नहीं कर रहे हैं, किसी शिंदे की नहीं कर रहे हैं। वो जांच एक ऐसे सिस्टम के खिलाफ कर रहे हैं जिसमें ऊपर से लेकर नीचे तक महाराष्ट्र को वसूली करने का एक टेरिटरी बना लिया। जैसे वो गुंडे होते हैं ना, गुंडों का ये मेरा इलाका है, इसमें कोई दूसरा नहीं घुस सकता। तो ये जो अघाड़ी सरकार है ठीक उसी तरीके से ऑपरेट कर रही थी और इस सिस्टमिक करप्शन को सीबीआई और NIA जांच कर रही है और इसमें जो सबूत मिल रहे हैं, जिस तरह जैसे आज भी मिल गया, एक सबूत मिल गया, खबर आ गई भाई sachin vaze वो जो मनसुख हिरेन के मुंह के अंदर वो सारे के सारे जो हैंडकरचिफ डाले हुए थे, कार में जिस तरह से गला घोट करके उसको मारा गया, वो चिल्लाए ना इसलिए उसके मुंह के अंदर वो सारे हैंडकरचिफ जो उसको ठूसे गए थे, आज मालूम चला कि सीसीटीवी कैमरा एक नया राज खोल गया
जी। जी।
कि ये सब के सब हैंडकरचिफ अपने दोस्त के लिए कोई और नहीं sachin vaze खरीद रहा था। अब बताइए ये इस तरह से पुलिस वाले होंगे? और इस दानव को रीइंस्टेट कराने के लिए उद्धव ठाकरे शिवसेना तीन चार साल से आसमान जमीन एक कर रही थी। इस दुष्ट के लिए शिवसेना अपने अखबार में इसे ऑनेस्ट और कैपेबल बता रही थी।
जी।
किस लिए भाई, क्यों बता रहे थे? तो होता यही है, कि अगर आप एक झूठ, एक गलत उसमें अगर आप पकड़े जाते हैं और अगर आप उसको बचाने की कोशिश करते हैं तो आपको सौ गलत काम करने पड़ जाएंगे।
जी, और डॉक्टर साहब, जिस तरीके से अब फजीहत हो रही है महाराष्ट्र सरकार की, तो उनका एक्शन प्लान आगे क्या रहने वाला है?
अब ये तो पकड़े गए हैं, सबूत मिल गए हैं, वसूली गैंग का पूरा का पूरा खुलासा हो गया है।
जी। जी।
जो लोग, जिन लोगों ने पैसे दिए, हफ्ता दिया, बार मालिक, रेस्टोरेंट मालिक, वो सामने आ गए हैं। जिसने हफ्ता वसूला वो एक्सेप्ट कर चुका है, वाजे, माने, शिंदे, ये सारे लोग।
जी।
अब बचा हुआ है सिर्फ उनकी गर्दन, जिनके लिए ये लोग वसूली का काम किया करते थे।
जी।
तो अब इसका मतलब यही है कि तो सरकार के लिए कर रहे होंगे और किसी और के लिए थोड़ी करेंगे।
जी।
भाई वहां की पुलिस पैसा उगा रही है किसके नाम पे? वो अखिलेश यादव के नाम पे तो नहीं मुंबई में वसूली किया जाएगा, ममता बनर्जी के नाम पे तो कोई एक झटका भी नहीं देगा, वो तो देगा जो सरकार में वहां पे है।
जी। जी।
ये रॉकेट साइंस, इसके लिए तो नॉर्मल कॉमन सेंस की बात है। अब ये लोग फंसते हुए नजर आ रहे हैं, तो कैसे बचाया जाए? एक तो कोरोना में ये एक्सपोज हो गए, मालूम चल गया कि ये किस कितने करामती लोग हैं, इनके बस का कुछ नहीं है। और दूसरा, ये चोरी करते हुए भी रंगे हाथ पकड़े जा रहे हैं, तो क्या करेंगे आप?
जी।
तो अचानक से जो इन लोगों की बैठक होती है और ये स्ट्रेटजी बनाना शुरू करते हैं।
जी।
मैं आपको बता दूं, सोशल मीडिया में अचानक से प्रोपेगेंडा का एक नया सीरीज चालू हो गया, जब ये दो तारीख को ममता बनर्जी की सरकार चली जाएगी तब। वो क्यों होगा कि तब वहां पे ये प्रशांत किशोर जो वहां से फ्री होगा, आदित्य ठाकरे, उद्धव ठाकरे की इमेज बनाने का भी ठेका ये इसी प्रशांत किशोर के पास है। और उसके बाद उसकी जो पूरी मिशनरी जो अभी बंगाल चुनाव में लगी हुई है वो इसके इमेज मेकओवर में लग जाएगी। मेरी बात को नोट करके रख लीजिए। और अभी से क्या तैयारी हो रही है, तो पहली तैयारी ये है कि पहले इमेज ठीक करना है कि हम एक कुशल प्रशासक हैं। महाराष्ट्र में स्थिति खराब हो गई थी, अब सुधरने लगी है, तो इन्होंने ये काम कर दिया कि भाई पहले टेस्टिंग कम कर दो, संख्या कम हो जाएगी, टेस्टिंग कम हो जाएगी, संख्या कम हो जाएगी, तो उसके बाद लोग कहेंगे कि नहीं नहीं महाराष्ट्र की स्थिति सुधर गई है।
और कहने भी लगे हैं लोग।
लोग कहने लगे वो क्यों, टेस्टिंग आधा कर दिया इसने, तो जब टेस्ट ही नहीं होगा तो संख्या कैसे पता चलेगा?
जी। जी।
तो ये एक टेक्निक है। लेकिन दूसरा कि जिनकी वजह से ये फंसे हैं, दो व्यक्ति हैं जिन्होंने, जिनकी, जिनके खुलासे, जिनके सबूत, जिनके दस्तावेज और जिनके सामने आने से इन लोगों की पूरी पोल पट्टी खुली है। वो दो व्यक्ति का नाम है रश्मि शुक्ला, एक आईपीएस, वो इसी सरकार में उद्धव ठाकरे के दौरान वो वहाँ की जो सीआईडी है, वहाँ की जो इंटेलिजेंस, वहाँ की जो खुफिया विभाग है, उसकी वो हेड थी। और दूसरा परमवीर सिंह, जिसे उद्धव ठाकरे ने अपना समझ के मुंबई का पुलिस कमिश्नर बनाया था। और तीसरा sachin vaze है, जिसको आपने रीइंस्टेट करवाया। तो दो लोगों के खिलाफ, क्योंकि sachin vaze तो मर्डर केस में फंस गया, वो ऑलरेडी अंदर है, दो लोग बाहर हैं। कौन-कौन बाहर है? तो परमवीर सिंह बाहर है और रश्मि शुक्ला बाहर है। तो रश्मि शुक्ला ने क्या किया था? तो रश्मि शुक्ला ने बहुत ही सही काम किया था। उन्होंने जाके अपने अधिकारी को, अपने चीफ को, डीजी को ये इत्तला दी थी कि हमें मालूम चला है कि भाई ट्रांसफर पोस्टिंग में बाकायदा एक रैकेट काम कर रहा है और ये पैसे लेकर के पुलिस वालों की पोस्टिंग इस जगह से उस जगह करता है, सबका रेट लिस्ट बना हुआ है, मैंने ढाबा खुला हुआ था कि भाई बटर नान इतने में तो सारी चीज़ों का लिस्ट, इंस्पेक्टर है तो ये तो वो।
जी। जी।
और वो हुआ ये कि उसमें उन्होंने पूरा परमिशन लिया।
जी।
परमिशन ले लेने के बाद फोन टैप किया गया बाकायदा प्रॉपर परमिशन के साथ। अब जब टैप किया गया तो मालूम चला कि ये कहीं और से नहीं हो रहा था, ये तो गृह मंत्री के ऑफिस से हो रहा है, गृह मंत्री के लोग कर रहे हैं। मतलब सरकार के लोग इस काम में लिप्त थे। अब ये रिपोर्ट उन्होंने तैयार कर दिया, 6.3 जीबी का डाटा भी तैयार हो गया जिसमें फोन कॉल है, बड़े-बड़े लोगों के नाम हैं उसमें, बड़े-बड़े नेताओं के नाम हैं, इतने बड़े-बड़े नेताओं के नाम हैं कि जिनके नाम बाहर आते ही बवाल मच जाएगा। और सीबीआई के पास ये केस है। सीबीआई जैसे ही एफआईआर तो दर्ज हो गया, एफआईआर दर्ज होने में उसमें क्या नाम गया है, एक तो नाम दर्ज किया गया है किसके खिलाफ, Anil Deshmukh, और उसके बाद अननोन पर्सन्स। ये अननोन पर्सन्स, ये वही अननोन पर्सन्स निकलेंगे जिनके फोन टैप हो गए हैं, जिनके खिलाफ सबूत है।
जी।
अब क्या किया जाए? तो इन्होंने कहा कि भाई रश्मि शुक्ला ने ये काम कर दिया, तो रश्मि शुक्ला को पहले तो हटाया गया उसके पद से, ये रिपोर्ट दे दी गई। ये देने के बाद वहां पे उस समय एडिशनल सेक्रेटरी जो थे उनको ये रिपोर्ट दी गई। वहां से ये रिपोर्ट, रश्मि शुक्ला की रिपोर्ट पहुंच गई चीफ मिनिस्टर के दफ्तर में।
जी।
चीफ मिनिस्टर के दफ्तर से ये उम्मीद थी कि भाई उस पर कुछ एक्शन लेंगे, क्योंकि आखिर में तो गर्दन नपने वाला है उद्धव ठाकरे का ही, क्योंकि वो जिम्मेदारी ही उनकी है कि सरकार उनके नाम से चल रही है, चीफ मिनिस्टर की जिम्मेदारी हो जाएगी अगर इस तरह का रैकेट चल रहा हो तो। अब वहां पे वहां गया, लोगों ने सोचा कि भाई ये कुछ एक्शन लेगा, एक्शन लेना तो दूर, इसने वो सारी रिपोर्ट Anil Deshmukh को ही दे दी, जिसके यहाँ से सब कुछ हो रहा था, जो वसूली करवा रहा था, जो सब कुछ जगह हो रहा था, उसको ही दे दी कि ये देखो रश्मि शुक्ला ने तुम्हारे बारे में इस तरह का रिपोर्ट तैयार किया है, किस मंशा से किया नहीं किया भगवान मालिक। तो रश्मि शुक्ला को वहां से हटा दिया गया, जलील किया गया। इतनी वो जलील हो गई कि उन्होंने सेंट्रल डिप्यूटेशन के लिए अप्लाई कर दिया, वो हैदराबाद में है। तो उनको आज बुलाया जा रहा है, ग्यारह बजे का वक्त दिया गया है कि वो टॉर्चर किया जाए। क्या आरोप लगाया गया? आरोप ये लगाया गया कि भाई तुम्हारी वजह से ये सीक्रेट लीक हो गया, ये पब्लिक कैसे हो गया। अब ये बताइए मानसिकता, उद्धव ठाकरे सरकार को इसकी चिंता नहीं है कि रश्मि शुक्ला की रिपोर्ट में जो आरोप लगे हैं वो सही है या गलत। उसको जरा सा भी इस बात की चिंता नहीं है कि क्या उनके नाक के नीचे लोग ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए घूस खा रहे थे, इसमें कितनी सच्चाई है क्या झूठ है, वो नहीं जानना इनको। और जब इस तरह की मानसिकता है का मतलब ये कि सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं, सबको मालूम है, और चूंकि इसने ये काम कर दिया तो इसको जलील किया जाए और इसको कि भाई ऑफिशियल सीक्रेट बातों को लीक करने के आरोप में दंडित किया जाए। भगवान करे रश्मि शुक्ला जैसी अधिकारी हर डिपार्टमेंट में हो जो इस तरह के भ्रष्टाचार को देश के सामने लाती रहे, दुनिया उसको सैल्यूट करेगी। और जो भ्रष्ट मुख्यमंत्री होगा, जो बेईमान होगा, वो इस तरह की खबरों को बाकायदा उस पर एक्शन लेने के बजाय रश्मि शुक्ला जैसे विसल ब्लोअर के ऊपर ही आप इस तरीके से एक्शन लेंगे। तो एक्शन प्लान जो है एक इमेज सुधारने का और दूसरा उसे दंडित करने का कि जिसकी वजह से ये सारा कुछ हुआ है, ताकि फिर कोई आदमी सरकार के खिलाफ कोई बयान दस्तावेज ना दे सके। इसी तरीके से एक दूसरा फर्जी केस किया गया है, फर्जी एक कंप्लेन कर दिया गया, चौदह पेज का कंप्लेन जो है, एक इंस्पेक्टर है बी आर गड़गे, इन्होंने परमवीर सिंह को लपेटा है। ये लिख के दिया है कंप्लेन कि भाई ये तो बिस्किट, सोने की बिस्किट मंगवाते थे, दिवाली में कहते थे कि हमें सोने की बिस्किट चाहिए, तो सारे डीसीपी, एसीपी, थानेदार, इन सब वो लोग जाकर के सोने की बिस्किट दिया करते थे परमवीर सिंह को जब वो थाने के सीपी हुआ करते थे। यह भी आरोप लगाया कि वो भी ट्रांसफर पोस्टिंग में पैसे लेते थे पचास लाख से लेकर के एक करोड़ रुपए तक की।
भाई ये जो बी आर घड़गे है, इसने भी अपना तबादला पैसे देकर के करवाया था क्या? कंप्लेन कर रहा है तो इसको भी तो पकड़ के पहले जेल में डालना चाहिए। घूस लेना घूस देना दोनों ही जुर्म है। जैसे दहेज लेना और दहेज देना दोनों ही जुर्म है, तो इनको भी पकड़ के अंदर डालना चाहिए। लेकिन क्यों ये सब हो रहा है? और अचानक से जब ये सब मसला खुला है तो अचानक से ये घड़गे का हृदय परिवर्तन हुआ है या बाद में हुआ है? ये क्या बताता है? ये बताता है कि वे सरकार की तरफ से परमवीर सिंह को नापने के लिए आपने एक चाल चल दी। जिस तरीके से आपने पुराने केसेस खोले थे अर्नब गोस्वामी के खिलाफ, जिस तरह से कंगना रनावत को फंसाने के लिए वो पुराने केसेस खोले गए थे, भाई किसने ईमेल ये किया, भाई तो यंग बॉयज एंड गर्ल्स है, एक्टर एक्ट्रेस है, लव अफेयर हुआ नहीं हुआ, नेशनल न्यूज़ है ये। रोज इस तरह के ब्रेकअप होते हैं, लोग प्यार करते हैं। ये मुख्यमंत्री के दफ्तर में ये सब डिस्कस होगा? ये क्या तमाशा बना करके रखा हुआ है? और इसलिए ये जो है वही मानसिकता, मैंने इसकी चर्चा इसलिए की कि उसी मानसिकता से, जिस मानसिकता से कंगना रनौत, अर्नब गोस्वामी के खिलाफ कार्रवाई की गई, उसी मानसिकता की तरह इस, इसकी, इसके खिलाफ कार्रवाई हो रही है। अब इससे कुछ नहीं होने वाला, इसमें कोई फायदा नहीं होने वाला। जैसे मैंने कहा शुरू में कि आप एक गलती करते हुए पकड़े जाते हैं, अगर उसमें आपने माफी मांग ली, स्वीकार कर लिया, बहुत सारी फजीयत से आप बच जाएंगे। लेकिन अगर आप इस जिद पे अड़ गए कि नहीं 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 वो गलती था ही नहीं, तो उसको गलत नहीं साबित करने के लिए, उसको सही साबित करने के लिए आपको सौ और जुर्म करने पड़ेंगे, सौ और गलतियां करनी पड़ेंगी, सौ और झूठ बोलने पड़ेंगे। तो ये स्ट्रेटजी जो है उद्धव ठाकरे को वो काफी महंगा पड़ने वाला है, जिस स्ट्रेटजी पे वो आगे चल रहे हैं।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो जो महाराष्ट्र की उद्धव ठाकरे सरकार है वो कोरोना टेस्टिंग में हेरफेर करके कोरोना केसेस में तो कमी दिखा सकती है, लेकिन जो जांच एजेंसियां हैं जो कि वसूली गैंग की जांच कर रही हैं, वो उद्धव सरकार की जांच तब तक करती रहेंगी जब तक कि दूध का दूध पानी का पानी ना हो जाए और उद्धव सरकार का एक-एक नेता घर पर बैठकर सोने का बिस्कुट खाने को मजबूर ना हो जाए। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।